हमें हर रात कोई दवा दी जाती थी, जिसके कारण नशा सा होता था। आंटी हमें ब्रिजेश सर के कमरे में सोने के लिए कहती थी, जहाँ पर वह कई आने जाने वाले उसे मिला करते थे। दवा न खाने पर पिटाई और जान से मारने की धमकी दी जाती थी। कई बार हम पर गर्म पानी और खौलता तेल भी फेंका जाता था। इन सबसे बचने के लिए लड़कियाँ अपने शरीर को शीशे से काट देती थी, जिससे कि उन्हें गंदे काम में ना धकेला जा सके। यह बयान उन नाबालिग बच्चियों का है जिन्हें एक शेल्टर होम में उनके साथ दुष्कर्म किया जाता था और पिछले शनिवार को पुलिस ने उन्हें वहाँ से बाहर निकाला। इनमें से 10 बच्चियों को पोस्को कोर्ट में पेश किया गया, जहाँ पर उन सभी ने अपनी आप बीती सुनाई है। नमस्कार, मैं श्रावणी पटनायक आप सभी का स्वागत करती हूँ News Times India में। बाल संरक्षण केंद्र क्या है? केंद्र जहाँ पर बच्चों को प्रोटेक्ट किया जाता है, जहाँ पर बच्चों को बचाया जाता है कोई गलत चीज़, दुष्कर्म या फिर कुछ भी गलत उनके साथ गलत होने से उन्हें बचाया जाता है। बाल सुधार गृह क्या है? जहाँ पर बच्चों को सुधारा जाता है। जो बच्चे कोई गलत काम करते हैं या फिर उन्हें सही या गलत के बीच कोई पहचान नहीं होती है, उनको बाल सुधार गृह में डाला जाता है ताकि उन्हें सुधारा जा सके, उनका भविष्य सुधारा जा सके। लेकिन ऐसे ही जगहों पर अगर मासूम बच्चों के साथ ऐसे घिनौने काम होने लगे, ऐसे आपराधिक काम होने लगे, तो देश के भविष्य का क्या होगा? देश के भविष्य कहलाने वाले बच्चों का क्या होगा? बिहार के मुजफ्फरपुर में पिछले दिनों एक शेल्टर होम में बच्चियों के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया था, जहाँ पर दिन प्रतिदिन उनके साथ मेडिकल होने के बाद रेप की वारदातों में जो बच्चियाँ हैं उनकी गिनती में बढ़ोतरी होती गई। पहले 24, फिर 29 और अब आंकड़े बढ़कर 34 हो चुकी है। जी हाँ, ये रेप की जो घटनाएँ हैं बढ़कर अभी 34 हो चुकी हो चुकी है, जहाँ पर पिछले पाँच सालों में इस शेल्टर होम में 470 बच्चियों को दाखिला मिला था। आपको मैं बताना चाहूँगी कि इन सभी बच्चियों की उम्र कुल 7 से लेकर 18 साल के बीच का है। जी हाँ, महज 7 साल से 18 साल के बीच के बच्चियों के साथ ये दुष्कर्म को अंजाम दिया जाता था। बच्चियों को इलाज के नाम पर दवाई दी जाती थी। ये दवाई या तो ड्रग्स होती थी या फिर दुष्कर्म करने से पहले उन्हें मिर्गी के इंजेक्शन्स दिए जाते थे। अगर बच्चियां इसका विरोध करती थी, उनको मारा जाता था, पीटा जाता था।
गौर करने वाली बात यह है कि ये सब उनसे महिलाएँ भी कराती थी। महिलाएँ जो बच्चियों के देखभाल के लिए रखे गए थे, वो वहाँ पर बच्चियों को, बच्चियों के साथ दुष्कर्म करने को उनको मजबूर करती थी। बच्चियाँ इस शेल्टर होम में दो लोगों को जानते थे, जिनका नाम हंटर मैन और नेताजी बोला जाता था। इस पूरे घटना में जो मुख्य आरोपी है वो है ब्रिजेश ठाकुर, जो ये जो शेल्टर होम है उसके एनजीओ द्वारा चलाया जाता था। ब्रिजेश ठाकुर की पहचान कई बड़े नेताओं के साथ भी है, जिसके वजह से शायद उसको इस चीज़ का डर नहीं कि अगर वो ये दुष्कर्म करते वक्त पकड़ा जाता है तो उसको क्या सज़ा होगी। शायद उसे इन बच्चियों के साथ गलत करने से पहले जो नेता हैं उनकी ताकत के वजह से वो दोबारा नहीं सोचता। ब्रिजेश ठाकुर के साथ दस, दस और लोगों को भी गिरफ्तार किया जा चुका है। आपको मैं बताना चाहूँगी कि ये जो नाबालिग बच्चियाँ सामने आई हैं, उनमें से दो बच्चियों ने ये कहा है कि उनके बीच में से चार बच्चियाँ गायब हैं, जिनका कहना है कि उनको इतना पीटा गया है कि उन्होंने दम तोड़ दिया। दम तोड़ने के बाद उन बच्चियों को रातों रात उसी बिल्डिंग के पीछे एक लीची का पेड़ था जहां पर उनको दफना दिया गया है। बच्चियों का शव ढूंढने के लिए वहां पर खुदाई भी की गई, लेकिन वहां पर किसी का भी शव अभी तक बरामद नहीं किया गया है। गौर करने वाली बात यह है कि ये जो घटना सामने आई है उसके बाद ब्रिजेश ठाकुर को, ब्रिजेश ठाकुर द्वारा जो एनजीओ चलाया जा रहा है उसको एक नया प्रोजेक्ट भी मिला है। सरकार द्वारा एक प्रोजेक्ट एनजीओ के काम से ही मिला गया है। अब मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि ये रही मुजफ्फरपुर की बात, लेकिन इस राज्य में कई ऐसे और संस्थान हैं जहां पर बच्चियों के साथ, बच्चों के साथ, महिलाओं के साथ दुष्कर्म होता है। ये तो सिर्फ मुजफ्फरपुर की बात है, पूरे राज्य में बात करें तो पूरे राज्य में चौदह ऐसे संस्थान हैं जहां पर बच्चियों को, बच्चों को सुधार के नाम पर उनके साथ दुष्कर्म, दुर्व्यवहार किया जाता है। इनमें से कुछ जगह, कुछ जिले और कुछ संस्थान के नाम मैं आपको बताना चाहूंगी। पहले नंबर में है मोतिहारी, जहां पर निर्देश नाम का एक संस्थान चलाया जाता था। यहां पर ये जो संस्थान है ये लड़कों के लिए बनाया गया है। खास बात ये है कि यहाँ पर लड़के, जो बड़े उम्र के लड़के होते हैं, छोटे उम्र के लड़कों के साथ रेप करते थे और वो भी रोज़ाना। ये जो बच्चे होते थे उनको रोज़ पीटा जाता था, उनके साथ मारपीट की जाती थी। दूसरी घटना है मुंगेर से। मुंगेर में पन्हा नाम का एक एनजीओ था, जहां पर उसके जस्ट बगल में ही बाल सुधार गृह भी था। यहाँ पर उनको मारा पीटा जाता था, चाकू से उन पर हमला भी किया जाता था। एक बच्चे ने अपने गले में तीन इंच का कट भी दिखाया था। तीसरे नंबर पे है गया। गया में Daudnagar organisation for rural development नाम का एक संस्थान चलाया जाता था, जहां पे लोगों को ताले में बंद करके रखा जाता था। यहाँ पे बच्चियों के साथ साथ महिलाओं के लिए भी यह केंद्र खोला गया था। एक महिला को कई सालों से यहाँ पे बंद रखा गया। जब एनजीओ पर प्रेशर पड़ा, जब कानूनी कार्रवाई हुई, उन्होंने जब ताला खोला तो वहाँ से एक महिला बाहर आई। एनजीओ का कहना था कि ये जो महिला है वो काफ़ी हिंसक हो जाती है, लेकिन जब वो ताला तोड़ा गया, लोगों को देख महिला हिंसक नहीं हुई, महिला रो पड़ी। आपको बता दूं कि वो महिला पूरे नग्न अवस्था में थी। उसी उसी एनजीओ में लोगों को मारा जाता था, वहाँ पे बच्चियों के साथ दुष्कर्म किया जाता था। और उसके बाद चौथे नंबर पे आ रहा है अरैया। अरैया में बिहार का ही एक पुलिस गार्ड के रूप में तैनात था। वहाँ पे वो उस पूरे एनजीओ संस्थान की देखभाल करता था, लेकिन ये जो पुलिस तैनात था वो खुद ही महिलाओं और बच्चियों को दुष्कर्म का वारदात को अंजाम देता था। ये जो पुलिस था वो मारता था, पीटता था, ज़बरदस्ती करता था। वहाँ पर जब कार्रवाई की गई, वहाँ पर जो संस्थान में तैनात लोग थे, जो अधिकारी थे, उनका कहना था कि ये जो पुलिस है उसको सरकार ने तैनात किया है, उसको सरकार ने चुना है, तो वो इस बारे में कुछ भी नहीं कह सकते हैं। अब बात करें बिहार के राजधानी पटना की, तो आई के ए आर डी नाम का एक संस्थान चलाया जाता था, जहां पर बच्चियों को पीटा जाता था, बच्चियों को पढ़ने तक का मौका नहीं मिलता था। वहां पर बच्चियां जो लड़की थी उन्हें सैनिटरी पैड्स भी उपलब्ध नहीं कराए जाते थे, उन्हें गंदगी अनहाइजीनिक अवस्था में रहना पड़ता था। यहाँ पर बच्चों का कहना है कि उन्हें पढ़ने का मौका नहीं दिया जाता था, उनसे काम कराया जाता था। वो रोज़ झाड़ू, पोछा, बर्तन मांजना, अगर ये सब वो नहीं करती थी तो उन्हें इतना पीटा जाता था कि वो चलने लायक नहीं रहती थी। यही बच्चियां जो बाल सुधार केंद्र में रहते थे, उनका कहना है कि ये जो सुधार गृह का नाम है उससे सुधार गृह बदल कर बिगाड़ गृह रख देना चाहिए। अब मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि अगर एक ही राज्य में इतने ज़िले हैं, इतने संस्थान हैं, तो पूरे जितने भी उनतीस राज्य हैं, पूरे देश भर में ऐसे कितने संस्थान होंगे जहां पर मासूम बच्ची, बच्चों, महिलाओं के साथ ये दुष्कर्म हो रहे होंगे। ये जब मुजफ्फरपुर का मामला था जो सामने आ गया, उनका क्या जो अभी भी एनजीओ के नाम पर दुष्कर्म करते हैं। दुनिया में ऐसी कितनी संस्थान होंगी जहां पर हमारे देश के भविष्य ऐसे ही अंधेरे में जी रहे हैं, ऐसे ही डर के जी रहे हैं। फिलहाल मुजफ्फरनगर का जो केस है, मुजफ्फरपुर का जो केस है, वो सीबीआई को तो सौंप दिया गया है, लेकिन इस पूरे मामले में सरकार क्या कर रही है? सरकार प्रचार, आपके प्रचार हो गए, झूठे वादे हो गए, नाराओं के अलावा सरकार क्या कर रही है? सरकार को ये सबसे अलग पूरे दुनिया में ऐसी कई चीज़ें जहां पर अपना ध्यान केंद्रित करना चाहिए। इस मामले में सरकार को कदम उठाना चाहिए, क्योंकि अगर सरकार अपनी नीति और नियत बदलती है तो ही हमारे भारत में, हमारे देश में कोई सुधार की गुंजाइश होती है। वहाँ पर अगर सरकार यहाँ पर कोई कदम नहीं उठाती है तो हमारा भारत का भविष्य कहे जाने वाले बच्चों का भविष्य अभी भी अंधेरे में, और अगर बच्चे यानी भविष्य अंधेरे में है तो भारत में सुधार कैसे आ सकता है? देश और दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए News Times India.